नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका टक्नीक यवर्ड के एक और मज़ेदार वीडियो में तो आज में यहाँ पे आप सबके लिए लेके आ गया हो एक और मज़ेदार केमेरा कंपेरिजन तो आज हम यहाँ पे कंपेर करने वाले हैं पोको X3 के केमेरा को रियल्मी 7 प्र रियल्मिघेड दिया गया है इन दोनों और यहाँ पे कंपे चाल यहां पे लग लग lighting condition में compare करूंगा बहुत सारे फोटोस आपको भी दिखाऊंगा और देखेंगे कि यहां पे कौन सा फोन बेटर परफॉर्म करता है, साथ ही साथ में वीडियो के भी सेंपल देखेंगे और देखेंगे कि वहां पर कौन सा फोन बेटर परफॉर्म करता है, तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं इल्टर वाइड इंगल लेंज से निकाला गया सेंपल है यहाँ पर आप देख सकते क्लियर लिकी पोको की इमेज है वो ज्यादा ब्राइट है और जो स्किन टोन है वो भी यहाँ पर बेटर देखने को मिल जाता है जबकि जो रियल्मी ने स्किन टोन रखा है वो थोड़ा सा डार्क रखा है और अगिन वो इमेज भी बुरी नहीं है बट मुझे यहाँ पर पोको की इमेज ज्यादा बेटर लग रही है जबकि पोको ने जो स्किन टोन दिखा रहा है वो एक्चूल है और कलर्स भी थोड़े से बेटर दिखा रहा है जबकि रियल्मी में कलर्स अभी भी थोड़े डल लग रहे है पोको के पसंद आ रहे है और सेचूरेशन भी थोड़ा सा ज्यादा रख रहा है तो मुझे वह चीज पसंद आती है क्योंकि इमेज जब आप देखते हैं तो कलर्फुल हो तो ही देखने में मज़ा आता है ये कुछ ओर सेंपल से है तो यहाँ पर भी आप देख सकते है कि पोको की इमेज है वह यहाँ से बड़िया लग रहे है देखने में भी वो बड़ी अलग रहा है, skin tone का difference दिखाने के लिए मैं image को थोड़ा zoom in कर देता हूँ, तो जैसे zoom in करने के बाद आप clearly देख सकते कि Poco का skin tone है वो काफी बेटर है, जबकि 7 pro का skin tone है उतना बेटर नहीं लग रहा है, and clearly यहाँ पे आप देख सकते कि Poco का image processing यहा यहाँ पे वो चीज आप sample में भी देख सकते है, यह कुछ primary camera से लिए गए sample है, यहाँ पे clearly आप देख सकते कि जो Poco का color से वो यहाँ पे boosted है, saturation यहाँ पे बढ़ जाता है, जबकि real में जो saturation दिखा रहा है, वो यहाँ पे एकदम ही natural है, थोड़ा सा भी नहीं बढ़ाता है यह आपकी personal choice पे depend करता है कि आपको कौन से photos पसंद आते हैं, अगर आप मुझे पूछे तो मुझे saturated colors पसंद आते हैं, इसलिए मुझे यहाँ पे जो Poco के sample से वो बेटर लग रहे है, 64 megapixel mode में निकाली हुई image है, तो यहाँ पे पहली नेजर में दोनों image similar ही लग रही है, त इन दोनों images को हम zoom कर देते हैं, तो zoom करने के बाद भी यहाँ पे ज्यादा difference नहीं दिखता है, बठाँ यहाँ पे जो 7 pro की में जो थोड़ी सी ज्यादा sharp लग रही है अगर आप compare करते है Poco X3 के साथ, उसके बाद यह कुछ macro के sample है, तो यहाँ पे दोनों में ही 2-2 megapixel का macro sensor द देखते हैं, तो यहाँ पे Poco ने अच्छा दिखाया है, जबकि Realme में again वो color यहाँ पे dull लग रहा है, and skin tone अगर आप देखते हैं, तो Poco में थोड़ा से yellowish है, and यह photo साम के वक्त की है, तो actual condition यहाँ पे Poco ने थोड़ी सी दिखायी है, जबकि Realme ने वो skin tone को थोड़ा सा white र लेते हैं, यह कुछ होर सेंपल है, तो यहाँ पे भी जो difference है, वो clearly visible है, color से यहाँ पे Poco काफी अच्छे रख रहा है, and कुछ extra bright नहीं बना रहा है, इमेज इसको तो वो चीज यहाँ पे बढ़िया लग रही है, तो यह इंडोर ultra wide angle lens का सेंपल है, यहाँ पे दोनों ही image लेता है, यह primary camera से लिया गया sample है, यहाँ पे दोनों ही phone अच्छा काम कर लेते है, but again, जो skin tone है, वो यहाँ पे जो Poco दिखा रहा है, वो थोड़ा से actual है, and real में यहाँ पे skin tone थोड़ा change कर दिता है, and white बना देता है, portrait mode को ओन कर दिया है, जो direction का कोई भी issue नहीं है, but again, जो colors क कर रहा है, वो मुझे यहाँ पे Poco के पसंद आ रहे है, यह कुछ indoor ultra angle lens के sample है, तो यहाँ पे जब human subject नहीं होता है, तो फिर वहाँ पे कोई इतना फरक नहीं दिखता है, दोनों ही phone यहाँ पे similar काम कर लेते है, जो primary camera से लिया गया sample है, तो यहाँ पे अगई आप देख सकते कि Poco ने actual condition है वही दिखाई है, और पूरे चेहरे पे यहाँ पे जो even tone है वो नहीं दिखाया है, जहाँ पे light आ रही थी वहीं पे दिखाया है, जबकि real में यहाँ पूरा चेहरा even tone का दिखाया है, पूरा ही चेहरा white बना दिया है, तो यह आपकी personal choice पे depend करता है, बाकि अग आपको कुन सी पसंद आती है, अगर ज्यादा white image पसंद आती है, तो आपको 7 pro की image पसंद आएगी, नहीं तो आपको poco image पसंद आएगी, and front camera में एक और चीज में आपको बताना चाहूंगा, कि 7 pro का front camera का aperture वो काफी ज्यादा wide है, and poco x3 का इतना ज्यादा wide नहीं है, तो यहाँ पर दोनों ही phone ने अच्छा काम किया है, दोनों ही image काफी बढ़िया लग रही है, उसके बाद यह कुछ low light के sample है, जो मैंने लिये है, तो यहाँ पर clearly दिख रहा है कि जो realme के sample से वो better लग रहे है, and ज्यादा clear लग रहे है, ज्यादा sharp लग रहे है, and यह with night mode है, तो यहाँ पर और भी ज्यादा sample साफ हो जाते है, जबकि जो poco के sample है, वो यहाँ पर इतने ज्यादा sharp नहीं है, screen flash on करके मैंने sample लिया है, तो यहाँ पर भी अगिन मुझे poco के में थोड़ी सी ज्यादा better लग रही है, वो ज्यादा bright नहीं है, बट वो मुझे देखने में better लग यहाँ जबकि ज्यादा bright image यहाँ पर रियल में की लग रही है, विदाउट night mode तो यहाँ पर पोको का काम better हो रहा है, यह primary camera से लिया है, without night mode है, यह with night mode है, तो यहाँ पर अगेन poco के image ज्यादा bright लग रही है, तो यह चीज मुझे यहाँ पर surprising लगी है, यह अगेन without night mode है, and this is with night mode, तो यहाँ पर पोको का night mode भी काफी बढ़िया है, और काफी bright results यहाँ पर आपको देखने को मिलते है, तो यह चीज से मैं काफी ज़्यादा impressed हुआ हूँ, क्योंकि जो realme 7 pro का night mode है, अल्रेडी काफी ज़्यादा impressive है, and poco यहाँ पर उसी के साथ उसी level का का काम कर रहा है, कि मैंने flash on करके कुछ photos निकाली है, तो यहाँ पे तो colors दोनोई phone चेंज कर देते है, actual color यहाँ पे अगर आप देखते है, तो जो realme ने दिखाया है, वो थोड़ा सा close to natural है, बाकी perfect color तो यहाँ पे दोनों में से किसी भी phone ने नहीं दिखाया है, तो यह अभी कुछ video के sample लेते हैं, तो यह जो footage अभी आप देख रही है, मैं दोनों iPhone में side by side record कर रहा हूँ, ultra angle lens रेकोड कर रहा हूँ, and 1080 pixel at 30 frames पे रेकोड कर रहा हूँ, क्यूंकि maximum आप realme में 188 30 पे रेकोड कर सकते हैं, जबकि Poco X3 में आप ultra angle lens में भी 4K तक रेकोड कर सकते हैं, 188 60 पे भी रेक resolution में shoot कर रहा हूँ, दोनों iPhone में, and यहाँ पे आप देख सकते हैं कि quality की स्थरक की है, stabilization कौन से फोन में बेतर देखने का मिल जाता है, and दोनों iPhone में आप 4K में 30 fps पे रेकोड कर सकते हैं, तो 1080 pixel at 60 fps पे रेकोड कर रहा हूँ, यह वीडियो, and यहाँ पे मुझे स्क्रीन में Poco X3 में stabilization दिख रहा है, काफी बढ़िया दिख रहा है, जबकि Realme 7 Pro में नहीं दिख रहा है, बाकि हम actual footage देखेंगे तो ज्यादा idea लगेगा, तो 1080 pixel at 30 fps पे रेकोड कर रहा हूँ, यह पार्ट एंड, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि footage की quality कि इस तरह की है, कौन से phone में बेतर है, audio कहाँ पे बेतर है, stabilization कहाँ पे बेतर है, वो भी आप देख सकते हैं, अब यह अगली footage में आपको steady video and super steady mode ओन करके दिखा देता हूँ, तो stabilization के लिए दोनों इफोन में steady video and ultra steady जैसे option देखने को मिल जाते हैं, तो वो मैंने enable कर दिया है, तो अभी मैं थोड़ा सा run करके दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे Poco H3 की footage काफी ज्यादा stable है, जबकि Realme 7 Pro की footage इतनी ज्यादा stable नहीं लग रही है, तो यह जो वीडियो अभी आप देख रहे हैं, दोनों इफोन में side by side record कर रहा हूँ, and front camera से record कर रहा हूँ, 1080 pixel at 30 frames पे record होता है, दोनों इफोन में, अभी में just walk कर रहा हूँ, audio भी इसी के internal microphone से record हो रहा है, तो यहाँ पे आप देख सकते audio की quality की स्तरकी है, footage की quality की स्तरकी है, and dynamic range भी आप देख सकते है, तो यह slow motion का sample है, 120 fps पे record होता है, अगर आप 1080 pixel पे करते है, and 240 fps पे भी दोनों इफोन में आप record कर सकते हैं, बट वहाँ पे आप 720 pixels पे रेकोड कर सकते हैं, तो अभी अगली footage आएगी वह आपको 240 fps वाली दिखा दूँगा, इसके अलावा Poco X3 में आप 960 fps पे रेकोड कर सकते हैं, बट Realme 7 Pro में वह option आपको देखने को नहीं मिलता है, तो दोस्तों, overall results के बारे में बात करी जाए, तो मुझे यहाँ पे Poco X3 का जो camera है, उसका performance बेटर लगा है, जो skin tone था, जो colors वगे रहे था, वह यहाँ पे Poco better दिखा रहा था, कि 7 Pro के front camera ने better perform किया था, नाइट मोड में specially बाकि उसके अलावा सभी जगे पे Poco X3 ने better perform किया है, तो यह photos की बात होगे, अगर videos के बारे में बात करें तो वहाँ पे भी again काफी ज़यदा differences देखने को मिल जाता है, तो Poco में आपको vlog mode देखने को मिल जाता है, वीडियो में भी pro mode देखने को मिल जाता है, और उसके अलावा ultra-adding lens से भी आप 4K 30fps तक and 1080p at 60fps तक record कर सकते, तो वो चीज काफी बढ़िया है, वो चीज़ आपको realme में देखने को नहीं मिलती है, और वहाँ पर आपको stabilisation भी मिल जाता है, जो कि again realme में missing है, वहाँ में आपको मिल जाता है bokeh video, तो bokeh video यहाँ पर आपको again Poco में नहीं मिलता है, और realme में photo में तो pro mode मिलता है, बट video में pro mode नहीं मिलता है, तो अगर आप feature के वाइस देखते हैं, तो मुझे यहाँ पर Poco के feature ज्यादा लगते हैं, ज्यादा useful लगते हैं, बाकि आपकी personal choice पर कि आपको कुन सा feature ज्यादा जाते हैं, अगर आपको bokeh video ही चाहिए, तो आप definitely realme की तरफ जा सकते हैं, बाकि आप ultra angle lens से 4K तक record करना चाहते हैं, उसके आप vlog mode आप लेना चाहते हैं, तो definitely आप Poco X3 की तरफ जा सकते हैं, तो इन दोनों में से अगर किसी एक को winner pick करना हूँ, तो मैं यहाँ पर Poco X3 को ही pick करूँगा, क्योंकि उसके camera नहीं यहाँ थोड़ा सा better perform किया है, और उसकी price भी अगर 7 Pro से आप compare करते हैं, जो 6.28 है, उसकी 18,500 है, की 7 Pro की price 20,000 है, तो यहाँ पर pricing के हिसाब से भी अगर देखते हैं, तो Poco X3 एक better value for money choice है, तो बस अभी के लिए तो इस वीडियो में इतना ही था, मुझे उमीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया हो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों और फेमिली के साथ शेयर कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं किया है, बाकि इन दोनों फोन का एक full comparison भी आपको देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ पे आपको बिटर आइडिया लगएगा कि आपको कौन सा फोन लेना चाहिए, तो चलिए मैं मिलता हूँ, आप से अपनी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जाएंद, जाए बाराद,